हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबों का ABC ACADEMY पर। तो फ्रेंड्स, आज के इस क्लास में हम लोग ctet paper 2 के लिए, जो कि आपका सामाजिक अध्ययन है, इसके लिए प्रैक्टिस सेट लगाने वाले हैं। आप में से जो भी लोग नए हो, अगर आप ctet paper 2 खास करके social science की तैयारी कर रहे हो, चैनल को सब्सक्राइब करके अभी ही जुड़ जाइए। यहाँ पर हर दिन आपको शाम में 4 बजे CTET के लिए प्रैक्टिस सेट मिलता है, आगे भी क्लास मिलता रहेगा। काफ़ी जल्द आप लोगों के लिए CTET का एक काफ़ी ज़बरदस्त वाला मास्टर वीडियो आ रहा है, उसे भी आप लोग देखिएगा, जिसमें कि आपको क्लास 6 से लेकर के 8 तक का आपका हिस्ट्री है, पॉलिटी है, ज्योग्राफी है। आपको पता है यहीं से सवाल पूछा जाता है, तो history, polity, geography class 6 से क्लास 8 तक का एनसीईआरटी का जो संपूर्ण निचोड़ होता है उसका क्लास देने जा रहे हैं, आप लोग उसे ज़रूर देखिएगा। आप ऐसे जो भी लोग क्लास को देख रहे हो, अगर आपको क्लास में थोड़ा सा भी कुछ भी सुधार की ज़रूरत लगे तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। जो भी लोग क्लास देख रहे हो, अगर आपका पहली बार CTET की तैयारी आप कर रहे हो, पहली बार आप CTET दे रहे हो, तो प्लीज़ आप कमेंट करके बताइएगा कि हाँ आपका पहली बार है, या फिर जो भी लोग पहले तैयारी कर चुके हैं और दूसरी या तीसरी बार दे रहे हैं, तो आप भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आपके हिसाब से यहाँ पर क्लास का डिज़ाइन तैयार करके आपके लिए क्लास लाया जाएगा। आप चाहते हो अगर बेहतर से बेहतर क्लास आपके लिए आए तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपका फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड या फिर कितने नंबर का अटेम्प्ट है इस बार का, जो आप जुलाई में एग्ज़ाम देने जा रहे हो, कितने बार आप एग्ज़ाम देने वाले हो। या फिर कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो चाहते हैं मेरा मार्क्स अच्छा आ जाए उसलिए फिर से दे रहे हैं, तो आप ज़रूर कमेंट करके बताइएगा अगर आप चाहते हो कि क्लास में कुछ अच्छा क्ला, क्लास अच्छा आपके लिए कहिए कि लाया जाए। अगर आप लोग टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ना चाहते हो, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से भी आप जुड़ सकते हो। तो आइए देखते हैं सबसे पहला सवाल, पृथ्वी की सबसे आंतरिक परत मुख्यतः बनी है किस चीज़ की? सिलिका एवं लोहे से बनी है, या फिर निकल एवं लोहे से, या फिर निकल एवं एल्यूमिना से, या फिर सिलिका एवं एल्यूमिना से बना है? बताइए। यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाता है नंबर सेकेंड, निकल और लोहा से बना है। ध्यान रखेंगे, ध्यान रखिए, पृथ्वी के आंतरिक भाग को आप क्या कहते हो, यह अगर पूछा जाए तो आपको क्रोड बताना होता है। पृथ्वी के आंतरिक भाग को क्रोड कहते हैं। क्रोड के आंतरिक भाग का निर्माण अगर पूछे कैसे होता है तो नीफे से आपको बताना होता है। किससे होता है? नीफे से। नीफे का मतलब हो गया आपका एन आई से निकेल और एफ ई से होता है लोहा। इन दोनों तीनों पॉइंट को आप जरूर याद रखिएगा। आपसे यह भी पूछा जा सकता है कि पृथ्वी का जो क्रोड है इसका विस्तार कहाँ से कहाँ तक, मतलब कितना किलोमीटर तक है बताइए। तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना होता है 2900 किलोमीटर से लेकर के 6371 किलोमीटर तक किसका निर्माण है, किसका विस्तार है, तो पृथ्वी के क्रोड का विस्तार हुआ है। कितना से कितना, तो 2900 से 6371 यानी कि 6371 किलोमीटर तक ये फैला हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा एक केवल तटीय क्षेत्रों में अत्यधिक विनाश कर सकती है? सुनामी, भूकंप, ज्वालामुखी या फिर ज्वार भाटा। देखिए सवाल कहा है कौन सा एक है जो केवल, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, केवल तटीय क्षेत्र में, तट वाला क्षेत्र तो आप जानते ही हो, ठीक है, तो यहाँ पे आपको सुनामी बताना होता है। भूकंप है, ज्वार भाटा है, ज्वालामुखी है, ये तटीय वाले क्षेत्र में नहीं करता है, तट पर आपको पता है सुनामी आता है, ठीक है। नंबर पहला ही यहाँ पर सही जवाब है। निम्नलिखित में से किस एक को जीवाश्म ईंधन नहीं माना जाता है? पेट्रोलियम, कोयला, प्राकृतिक गैस या फिर जलाऊ लकड़ी। कौन सा एक है जिसको कि जीवाश्म ईंधन नहीं मानते हैं? सोचिए अपना जवाब। देखिए जलाऊ लकड़ी जो है ना, जलाऊ लकड़ी जीवाश्म ईंधन नहीं है, नहीं होता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर फोर सही जवाब है यहाँ पर। लकड़ी को जला देने पर, देखिए जलाऊ लकड़ी ना, लकड़ी को जला करके प्राप्त होता है, और जीवाश्म ईंधन क्या होता है, एक प्रकार का कहिए कि काफ़ी सालों का बना हुआ जो प्राकृतिक ईंधन होता है, इसे कहते हैं जीवाश्म ईंधन। जरूर इसे ध्यान रखिएगा, ठीक है। यहाँ पर कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, ये सब जीवाश्म ईंधन में आते हैं, लेकिन जलाऊ लकड़ी नहीं आते हैं। नंबर थर्टी फोर में बताइए, कह रहे हैं इक्कीस मार्च और तेईस सितंबर को पूरी पृथ्वी पर दिन और रात बराबर होते हैं। पहले यह याद रखिएगा, 21 मार्च और 23 सितंबर को, ठीक है, पृथ्वी पर दिन और रात बराबर होता है। यह सवाल आपसे पूछा जाता है कि पृथ्वी पर दिन और रात बराबर कब होते हैं। सबसे पहले 21 मार्च और 23 सितंबर को आप याद रखोगे। अब इसका कारण आपसे पूछा है। पहला कह रहा है सूर्य की किरणें विषुवत वृत्त पर सीधी पड़ती है। विषुवत वृत्त पता है ना, ये हो गया आपका, सीधी पड़ती है। विषुवत वृत्त आप यहाँ पर देख लीजिए, ये आपका लाइन हो गया, ठीक है, पड़ती है। और इस स्थिति में कोई भी ध्रुव सूर्य की ओर झुका नहीं होता है। पहला तो ये ऑप्शन कह रहा है। सेकंड कह रहा है क्या, सूर्य की किरणें मकर रेखा पर सीधी पड़ती है और इस स्थिति में कोई भी ध्रुव सूर्य की ओर झुका नहीं होता है। तीसरा, सूर्य की किरणें कर्क रेखा पर सीधी पड़ती है और इस स्थिति में एक ध्रुव का झुकाव सूर्य की ओर होता है, या फिर सूर्य की किरणें विषुवत वृत्त पर सीधी पड़ती है और इस स्थिति में एक ध्रुव का झुकाव सूर्य की ओर होता है। बताइए चारों में से क्या सही जवाब होगा।
चार तीन दो को पहले चार तीन को यहाँ पे देख लीजिए फिर से आप पढ़ना चाहें तो क्लास को आप रोक करके थोड़ा अच्छे से हर एक सवाल को, हर एक जो ऑप्शन है उसको सवाल से मिलाते चलेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो देखते हैं राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। 21 मार्च और 23 सितंबर को पूरी पृथ्वी पर दिन और रात बराबर होता है। इसका मुख्य कारण यही है कि सूर्य का जो किरण है ना विषुवत वृत्त पर सीधी पड़ती है और इस कंडीशन में कोई भी ध्रुव सूर्य की ओर झुका नहीं होता है। बस इसी वजह से क्या होता है, दिन और रात बराबर होता है, ठीक है। नंबर 35 पर आइए। कह रहा है किसी भूकंप के दौरान रिएक्टर स्केल को किस तीव्रता से, किस तीव्रता पर कह रहा है एक वस्तु गिरने लगती है। किसी भूकंप के दौरान रिएक्टर स्केल की किस तीव्रता पर वस्तुएं गिरने लगती है? तो ऑप्शन नंबर ना बताइए छः, पाँच, सात या दो से अधिक होने पर किस पर? ए सही जवाब हो जाएगा 6.0 या उससे अधिक पर। भूकंप के दौरान 6.0 या उससे अधिक रिएक्टर स्केल की तीव्रता पर वस्तुएं क्या होती है, गिरने लगती है, ठीक है। भूकंप ये जो तरंग के मापन होता है, मापने वाला होता है, उसे क्या कहते हैं याद करिए तो यह भी सवाल आपसे पूछा जा सकता है, आगे भी आएगा, देखिएगा यह सवाल। उसे आप सिस्मोग्राफ के नाम से जानते हो, ठीक है, सिस्मोग्राफ। रिएक्टर स्केल क्या होता है? तो गणितीय मापक होता है, 0 से 9 तक माना जाता है। नंबर 36 कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सी एक आकृति नदी के निक्षेपण कार्य का परिणाम है? विसर्प, बाढ़कृत मैदान, चाप झील या फिर जलप्रपात। निम्नलिखित में से कौन सी एक आकृति नदी के निक्षेपण कार्य का परिणाम है बताएं। सोचिए, आराम से सोचिए, बताइए राइट आंसर। देखते हैं राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर। ऑप्शन नंबर सेकेंड, बाढ़कृत मैदान आपको यहाँ पर बताना होता है। नदी के निक्षेपण के द्वारा निर्मित स्थलाकृति को ना आप बाढ़कृत मैदान के नाम से जानते हो, याद रख लीजिएगा, ठीक है। फिर से सुनिए, नदी के निक्षेपण के द्वारा निर्मित स्थलाकृति बाढ़कृत मैदान होता है, ठीक है। आते हैं नंबर 37 पर। बेरिंग जलडमरू मध्य पानी को जो संकरा भाग है, पानी का जो कह रहे हैं संकरा भाग है, जोड़ता है किसको किससे? बेरिंग जलडमरू मध्य, ध्यान आ रहा है, बेरिंग जलडमरू मध्य इसके बारे में कह रहा है कि पानी का जो इसका संकरा भाग है किसको जोड़ता है? प्रशांत महासागर को अटलांटिक से, या फिर अटलांटिक महासागर को हिंद महासागर से, या फिर आर्कटिक महासागर और प्रशांत महासागर को, या फिर हिंद महासागर और प्रशांत महासागर को। बताइए बेरिंग जल डमरू मध्य किसको किसको जोड़ता है?
अगर आपका ऑप्शन नंबर थर्ड है तो आप बिल्कुल सही हो। आर्कटिक महासागर और प्रशांत महासागर को जोड़ता है। बेरिंग जलडमरू मध्य पानी को, बेरिंग, बेरिंग जलडमरू मध्य पानी का ना संकरा भाग है जो किसको किसको, तो आर्कटिक को प्रशांत महासागर से जोड़ता है। देखिए बेरिंग जलडमरू मध्य ना उत्तरी पूर्वी एशिया और जो उत्तर पर उत्तर पश्चिम जो उत्तरी अमेरिका है इसको अलग करने वाला एक खाड़ी है, ठीक है। ध्यान रखिएगा कि यह जलडमरू मध्य ना प्रशांत महासागर या फिर इसे आप बेरिंग सागर कहोगे, इसको आर्कटिक सागर या फिर उसे ही चुस्की सागर कहते हैं, इसको जोड़ती है। फिर से एक बार सुनिए आराम से, स्लो से। जैसे यह जो जलडमरू मध्य है ना, कौन सा, बेरिंग के बारे में बात कर रहे हैं, बेरिंग, ये जलडमरू मध्य जो है प्रशांत महासागर, प्रशांत महासागर या इसे आप बेरिंग सागर भी कहोगे चलेगा, इसी को आप बेरिंग सागर भी कह सकते हो, ठीक है। इसके अलावे जो आपका आर्कटिक महासागर है इसको तो जोड़ती ही हैं, इसी के बारे में जस्ट अभी आपको बताए थे चुक्सी सागर, इसे भी आप चुक्सी, चुक्सी सागर के नाम से भी इसे हम लोग जानते हैं, इसको ये जोड़ता है, समझ गए। अगर इस तरह से ऑप्शन दे चुस्की सागर, बेरिंग सागर, तो यह भी आप टिक कर सकते हो। वैसे देगा नहीं है लेकिन फिर भी आपको ये ध्यान में रखना होता है। कह रहा है कि विशेष रूप से निर्मित तालाबों और पोखरों में मत्स्य पालन को कहा जाता है। पीसी, वीटी, हॉर्टी या फिर सेरी, कौन सा कल्चर होता है? देखिए तालाब और पोखर में मत्स्य पालन अगर आपसे पूछता है ना, तो ऑप्शन नंबर ए आप बताओगे पीसी कल्चर कहते हैं, ठीक है, पीसी कल्चर। अच्छा, वीटी कल्चर किसे कहते हैं? यह सवाल आपको हर जगह मिलेगा, CTET में मिलेगा, आपके कंपटीशन वाले एग्जाम में मिलेगा। तो अंगूर की खेती अगर पूछेगा तो वीटी कल्चर आपका हो जाता है। हॉर्टिकल्चर किसे कहते हैं? हॉर्टी फलों के, ठीक है, फल से संबंधित बागवानी होता है ना, उसे हॉर्टी कहते हैं। सेरी कल्चर किसे कहते हैं? सेरी, सेरी कल्चर किसे कहते हैं? रेशम से संबंधित हो गया आपका ये, ठीक है। रेशम कीट पालन को, रेशम कीट पालन को क्या कहते हैं? सेरीकल्चर कहते हैं। चारों को आप याद रखेंगे। निम्नलिखित घास भूमियों में से कौन सी अमेरिकी मूल निवासियों का निवास स्थान है? बहुत अच्छा सवाल है। अमेरिकी मूल निवासी का स्थान स्टेपी, प्रेरी, पंपास या फिर वेल्स? क्या होगा सही जवाब? तो अमेरिकी मूल निवासियों के निवास स्थान को कहते हैं प्रेरी। क्या कहते हैं? प्रेरी कहते हैं, याद रखिएगा। प्रेरी घास का मैदान शीतोष्ण कटिबंधीय घास का मैदान है, यह भी आप ध्यान रख लोगे। प्रेरी अगर पूछे बताए मतलब पूछा जाए तो शीतोष्ण आप यहाँ पर बता सकते हो, ठीक है। शीतोष्ण कटिबंधीय घास का मैदान है। ये पूरा उत्तरी अमेरिका जो महाद्वीप है, जिसमें आपको कनाडा आता है, संयुक्त राज्य अमेरिका आता है, मैक्सिको आता है, इन सब जगह पर फैला हुआ है ये। पंपास कहाँ है? नंबर थर्ड के बारे में सोचिए तो अर्जेंटीना में, याद रखना होता है। चलिए इसे फिर नेक्स्ट क्वेश्चन में कभी देखेंगे। नंबर फोर्टीन, सामाजिक विज्ञापन। विज्ञापन कह रहा है कैसा? सामाजिक, जो आप देखते हो बाहर में या फिर अपने मोबाइल फ़ोन पे, उसी को आप समझ लीजिए और उसके बारे में सही कथन बताना है। कह रहा है कि सामाजिक विज्ञापन वे विज्ञापन हैं जो समाज के लिए व्यापक स्तर पर संदेश का प्रसारण करते हैं, ठीक है। दूसरा क्या कह रहा है कि सामाजिक विज्ञापन केवल सरकार द्वारा प्रस्तुत किए जाते हैं। बताइए, देखिए सही आंसर इसका क्या है? सामाजिक विज्ञापन वे विज्ञापन हैं जो समाज के लिए व्यापक स्तर पर संदेश का प्रसारण करते हैं। सही बात है ना, सामाजिक विज्ञापन वही ना होता है। सेकेंड क्या कह रहा है, सामाजिक विज्ञापन केवल सरकार यानी कि जो राज्य मतलब होता है उसके द्वारा दिया जाता है। क्या उसके द्वारा दिया जाता है? प्राइवेट कंपनी नहीं देता है। हम लोग जो बहुत सारे सामान खरीदते हैं जो कि खुद का किसी का बना हुआ प्रोडक्ट होता है तो तो प्राइवेट ना होता है। ये तो दूसरा हो गया गलत, है ना। पहला सही दूसरा गलत कहाँ है? नंबर फोर में है फोर्टी का। बताएंगे कि जनपद पंचायत के अंतर्गत कई जिला परिषद होते हैं, कई ग्राम पंचायत होती है, कई नगर पालिका वार्ड होते हैं या फिर कई ग्राम सभाएं होती हैं। जनपद पंचायत के अंतर्गत क्या होगा बताइए? देखिए जनपद पंचायत के अंतर्गत ना कई ग्राम पंचायतें होती हैं, ठीक है। जनपद पंचायत के अंतर्गत कई ग्राम पंचायतें होती हैं। पंचायती राज व्यवस्था को आप जानते हो ना, तीन भाग में बांटा गया है। जिला परिषद या उसे ही आप जनपद पंचायत कहते हो। किसे? जिला परिषद या जनपद पंचायत, मानिए एक ही होता है। सेकेंड पंचायत समिति सदस्य होता है और तीसरा आपका ग्राम पंचायत होता है, यह आप जानते होंगे, है ना। काफ़ी अच्छा सवाल है, एक तरह से कहिए पहले आ चुका है, पहले के हम लोगों ने तीन चार प्रैक्टिस शीट में देखा है इसे। अपने कक्षीय समतल पर पृथ्वी के अक्ष का झुकाव कोण जो होता है वो क्या होता है? अपने कक्षीय समतल पर किसका कह रहा है? पृथ्वी के अक्ष का झुकाव कितना होता है? याद है ना कितना होता है? क्या होगा चारों में से? ऑप्शन नंबर फोर, ठीक है, ऑप्शन जो फोर है सही जवाब है। देखिए पृथ्वी अपने कक्षा तल पर ना साढ़े छियासठ डिग्री झुकी हुई है, ठीक है, यानी कि अपने कहिए कि कक्ष तल के साथ साढ़े छियासठ डिग्री का कोण बनाती है। जबकि पृथ्वी के बारे में बात करें तो पृथ्वी अपने अक्ष पर कितना, तो ये जो है ना पहला वाला ये पृथ्वी है, पृथ्वी अपने अक्ष पर, ठीक है, साढ़े तेईस डिग्री का झुकाव है। निम्नलिखित में से मानचित्रों का कौन सा एक घटक कह रहा है कि नहीं है?
आकार, दिशा, प्रतीक, दूरी। देखिए आप ना मानचित्र में आपको ध्यान होगा आकार मायने रखता है, किस देश का कितना क्या आकार है नहीं है, समझ रहे हो ना। दिशा भी मायने रखता है, पूरा पश्चिम उत्तर दक्षिण मानचित्र में चाहिए। दूरी भी आपको चाहिए, लेकिन प्रतीक का क्या जरूरी पड़ता है मानचित्र में? नहीं पड़ता है, ठीक है। प्रतीक का जरूरत कहिए कि नहीं होता है। तीसरा हो जाएगा सही जवाब। मानचित्र बनाने के लिए आपको दिशा, दूरी, आकार, एरिया यानी कि क्षेत्र आप कह सकते हो, इन सब की ज़रूरत आपको पड़ती है, लेकिन प्रतीक का कोई ज़रूरत यहाँ पर नहीं होता है। कह रहा है कि रॉलेट अधिनियम 1919 का विरोध किया गया था, क्यों? पहला ऑप्शन कह रहा है इसने मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन क्षेत्रों का अधिकार प्रदान किया था, या फिर प्रांतों में द्वैत शासन लागू किया था, या फिर इसने भारतीयों के हथियार रखने पर रोक लगाई थी, या फिर इसने अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता जैसे मौलिक अधिकारों पर अधिकार मतलब बैन लगा दिया था और पुलिस को अधिक अधिकार दे दिया था। बताइए क्या काम क्या रहा था जो उन, ये आपका जो रॉलेट एक्ट 1919 में आया था ना, ये क्या था? तो ऑप्शन नंबर ना फोर हो जाएगा सही जवाब। इसने अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता जैसे मौलिक अधिकार पर क्या किया था, यहाँ पर रोक होना चाहिए था, रोक लगा दिया था और पुलिस को अधिक अधिकार दे दिए थे। सही जवाब हो जाएगा। काला कानून इसे कहा गया था, है ना। इसी को आप बिना अपील, बिना वकील और बिना दलील का कानून भी कहते हो। आप किसी पे शक होगा, आप पे शक होगा, उठा लिया जाएगा। नंबर 45 है, चोल साम्राज्य में सभा का सदस्य बनने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी एक शर्त नहीं है? बहुत बार पूछा गया सवाल है। चोल साम्राज्य में सभा का सदस्य बनने के लिए निम्नलिखित में से क्या है एक जो नहीं आपको चाहिए होता था? पहला, सदस्य बनने के लिए आयु 25 से 70 के बीच होना चाहिए। दूसरा, उन्हें भूमि का स्वामी होना चाहिए जहां भूराजस्व वसूला जाता है। तीसरा, उनके पास अपना घर होना चाहिए। चौथा, उन्हें वेदों का ज्ञान होना चाहिए। इन चार में से तीन सही है, एक को छोड़कर। बताइए क्या है वह? तो यहाँ पर ना पहला हो जाएगा सही जवाब, मतलब उनकी आयु 25 से 35 नहीं, सॉरी 25 से 70 नहीं, 35 से होना चाहिए 70 के बीच में, ठीक है। जैसे आप राष्ट्रपति बनने का एज है ना अभी, उसी तरह से याद आप यहाँ पर ट्रिक से रख सकते हो, 35 से 70 होना चाहिए, ठीक है। बाद में कि उन्हें भूमि का स्वामी होना चाहिए चोल साम्राज्य में सभा का सदस्य बनने के लिए। जमीन होना चाहिए, वहाँ से आपका राजस्व आता हो, अपना घर हो, वेद का आपको ज्ञान हो, ये सब चाहिए होता था। चलिए बताइए कि बौद्ध धर्म में बोधिसत्व क्या थे? वे लोग जिन्होंने निर्वाण यानी कि प्रबोध प्राप्त किया, बुद्ध की प्रतिमाएं, चीनी बौद्ध तीर्थयात्री या फिर बौद्ध विद्वान। बौद्ध धर्म में बोधिसत्व क्या थे?
Option number first right answer हो जाएगा। ध्यान रखेंगे कि बौद्ध धर्म में वे लोग जिन्होंने निर्वाण यानी कि प्रबोध प्राप्त किया था वही होते थे, क्या कहलाते थे? बोधिसत्व कहलाते थे। अच्छा, एक सवाल यहाँ से बन सकता है आपके लिए, बोधिसत्व का जो कहिए कि आप उसको क्या कहेंगे, रूपरेखा कहिए, संकल्पना कहिए, फॉर स्टार्टिंग पॉइंट आप कह सकते हो, मतलब कहाँ पर ये चलता था बोधिसत्व जो है, इसकी संकल्पना बौद्ध धर्म के किस शाखा में आया था, कहाँ पर? आपको महायान शाखा याद रखना होता है। बौद्ध धर्म में बोधिसत्व के लिए प्रबोध को कहा जाता था, इसे आप ध्यान रख सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 47 में है, गर्भगृह कुछ प्रारंभिक हिंदू मंदिरों का सबसे महत्वपूर्ण भाग था। सवाल कह रहा है कि गर्भगृह कुछ प्रारंभिक हिंदू मंदिरों का सबसे महत्वपूर्ण भाग था। वहाँ पर क्या होता था? मंदिरों का वह स्थान था जहाँ लोग एकत्रित होते थे गर्भगृह में, या फिर वह स्थान था जहाँ धार्मिक अनुष्ठान नहीं होता था, या फिर गुफाएं जिन्हें मूर्तियों तथा भित्ति चित्रों द्वारा पूरी तरह सजाया जाता था, या फिर वह स्थान था जहाँ मुख्य देवी या देवता की मूर्ति को रखा जाता था। बताइए किसके बारे में बात कर रहे हैं? गर्भगृह के बारे में। ये चारों ऑप्शन अब आपको दिख रहा है, बताइए। गर्भगृह, आशा है कि आपको जवाब पता चल गया होगा। नंबर फोर, वह स्थान जहाँ मुख्य देवी या देवता को, देवता की जो मूर्ति है उसको रखा जाता था उसे गर्भगृह कहते थे, कहते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे थोड़ा सा सुनिएगा, गर्भगृह मंदिर ना स्थापत्य कला का शब्द का ये दिया हुआ समझिए कि है। गर्भगृह का हिंदू मंदिर में काफ़ी अच्छा इंपॉर्टेंस रहा है। मंदिर का सबसे अंदर वाला भाग हुआ करता था जहाँ पर देवी देवता की मूर्ति रखी जाती थी। अच्छा, गर्भगृह के ऊपर ना टावर के जैसा टावर नुमा एक रचना हुआ करता था, उसे ही कहते थे, क्या पता है, शिखर कहते थे। अभी भी शिखर कहा जाता है, आपको ध्यान होगा। गर्भगृह के चारों ओर जो परिक्रमा करने के लिए पथ यानी कि रास्ता बना होता था उसे क्या कहते थे? उसे प्रदक्षिणा पथ कहते थे, ठीक है। मंदिर, मंदिर में ना जहाँ पे सभा होता था, मीटिंग का ही एक तरह से होता था, उसे क्या कहते थे? उसे मंडप कहते थे। जहाँ मीटिंग होता था, मौ से मीटिंग, मौ से मंडप, याद रखिए। सभी लोग एकत्रित हुआ करते थे यहाँ पे, है ना। निम्नलिखित में से कौन सा एक उष्णकटिबंधीय घास स्थल है? Option savanna, pampas, steppe, down. निम्नलिखित में से कौन सा एक करेक्ट उष्णकटिबंधीय घास स्थल है? तो 48 का हो जाएगा right answer number first savanna, ठीक है। एक उष्णकटिबंधीय घास स्थान आपसे पूछेगा, सवाना आप बताओगे। नंबर 49 कह रहा है क्या कि हैंगियोग्राफी, हैंगियोग्राफी संबंधित है कहाँ से? तो हैंगियोग्राफी अगर आपसे पूछता है ना, पहला कह रहा है संत के जीवनी लेखन से, या फिर शासक के आत्मकथा लेखन से, या फिर संत के आत्मकथा लेखन से, या फिर संत के जीवनी लेखन से। बताइए हैंगियोग्राफी किसे कहते हैं? शायद आपको इसका जवाब नहीं पता हो, कुछ लोग होंगे जिनको पता होगा, अच्छी बात है अगर है। देखिए हैंगियोग्राफी आपसे पूछे ना तो संत की आत्मकथा लेखन से यह संबंधित है। हैंगियोग्राफी क्या है? संत के आत्मकथा लेखन से संबंधित है। ठीक है, याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। किस भाषा का शब्द है अगर यह पूछ ले तो ग्रीक भाषा का शब्द है। इसका मतलब ना, हैंगियो का मतलब पता है क्या होता है? हैंगियो एक, जैसे हैंगियो है ना, हैंगियो, हैंगियोस एक होता था शब्द, इसे ध्यान रखिएगा, थोड़ा थोड़ा से इम्पोर्टेंट है इसलिए आपको ये बताया जा रहा है। हैंगियोस, यह जो है ना हैंगियोस, इसका अर्थ आपका होता है पवित्र। क्या होता है अर्थ? पवित्र। ग्राफिया मतलब लेखन होता है, यह आप जानते ही हो, है ना। चलिए फिफ्टी पर आइए। कह रहा है क्या कि खाद्य सुरक्षा के विषय में ए और बी पर विचार करके सही उत्तर को चुनिए। चुनते हैं, आइए। पहला कह रहा है कृषि के विकास का चरम लक्ष्य जो है खाद्य सुरक्षा को बढ़ाना है। खाद्य सुरक्षा से अभिप्राय है, मतलब खाद्य सुरक्षा का मतलब है कि प्राकृतिक आपदाओं के दौरान जब खाद्य सामग्री की कमी होती है तब सभी लोगों को खाद्य सामग्री उपलब्ध कराना। बताइए, देखिए कृषि के विकास का चरम लक्ष्य खाद्य सुरक्षा को बढ़ाना है, सही हो जाएगा। ठीक, सेकंड क्या कह रहा है, खाद्य सुरक्षा से अभिप्राय है कि प्राकृतिक आपदा के दौरान जब खाद्य सामग्री की कमी हो तब सभी लोगों को खाद्य सामग्री उपलब्ध कराना, ऐसा नहीं है। ठीक है, कहने का मतलब क्यों नहीं सही है, क्या इसका सही होगा फिर? तो ऐसे समझिए ना कि खाद्य सुरक्षा का जो काम होता है ना वो सभी व्यक्ति को हर समय खाद्यान्न की उपलब्धता उनको होनी चाहिए, ऐसा नहीं है कि आपदा के समय बस, समझ गए। पहला सही है, दूसरा गलत है। नंबर 51 कह रहा है कि अहोम के विषय में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन यानी कि तथ्य सही नहीं है। अहोम के बारे में देखते हैं, यहाँ से सवाल बहुत बार पूछा गया है अहोम से संबंधित। कह रहा है कि अहोम राज्य कुलों में विभाजित था जिन्हें पाइक कहा जाता था। यहाँ पर पूछा है कौन सा सही नहीं है, तो कह रहा है कि अहोम राज्य कुलों में विभाजित था जिन्हें पाइक कहते थे। अहोम राज्य बेगार पर निर्भर था। अहोम समाज बहुत ही परिष्कृत था, या फिर भुइया लोगों की पुरानी राजनीतिक व्यवस्था का दमन करके अहोम राज्य की स्थापना की गई थी।
तो देखिए, आशा है कि आपको सही जवाब मिल गया होगा। और ज़्यादा टाइम चाहिए हो क्लास को थोड़ा सा रोक लिया करिएगा, ठीक है। अहोम के बारे में देखिए, अहोम राज कुलों में विभाजित था, यहाँ तक तो एकदम सही है। यहाँ पर कह रहा है पाइक कहा जाता था, नहीं भाई पाइक नहीं, क्या कहते थे पता है? कुल संघ कहते थे। क्या कहते थे? कुल संघ कहा जाता था। पाइक लोग ना पैदल चलने वाले सैनिक हुआ करते थे, यह भी आप ध्यान रखिएगा। और सभी बात यहाँ पर सही है। अहोम राज्य बेगार पर निर्भर था, अहोम समाज बहुत ही परिष्कृत था, भुइया लोगों की पुरानी राजनीतिक व्यवस्था का दमन करके अहोम राज्य की स्थापना हुई थी। सब यहाँ पर सही हो जाएगा, ठीक है। नंबर कह रहा है क्या 52 में चाणक्य के अनेक विचार एक पुस्तक में लिखे गए हैं जिसे जाना जाता है, क्या कहते हैं बताइए? ऑप्शन नंबर सेकेंड अर्थशास्त्र कहा जाता है। चाणक्य के अनेक विचार एक पुस्तक में लिखे गए हैं जिन्हें कहा जाता है अर्थशास्त्र। नंबर 53 पर, अच्छा इस तरह से आपको बताना है सही जवाब क्या है नहीं है। क्या कह रहा है कि पांडुलिपि, पांडुलिपि और अभिलेख पर निम्नलिखित कथन पर विचार करके बताना है सही जवाब। किस पर? पांडुलिपि और अभिलेख पर, ठीक है। पांडुलिपियां प्रायः तार पत्रों अथवा भुर्ज नामक वृक्ष की छाल से विशेष तरीके से तैयार भोजपत्र पर लिखी जाती थी। सही बात है या गलत है, सोचिए। सेकेंड कह रहा है अभिलेख पत्थर तथा धातु जैसी अपेक्षाकृत कठोर सतहों पर उत्कीर्ण किए जाते थे। गलत बात है या फिर सही है, सोचिए। देखिए अभिलेख जो होता था ना, अभिलेख पत्थर या धातु जैसा अपेक्षाकृत कठोर सतह पर उत्कीर्ण किए जाते थे। अभी भी आपने देखा होगा, जैसे विधायक है, सांसद है, जिला परिषद है या फिर मुखिया है, उनके द्वारा जब कुछ काम करवाया जाता है तो आपने देखा है ना कि वो टाइल्स वगैरह मार्बल क्या रहता है उस पर लिखाया जाता है इसके कर कमलों द्वारा, उस तरह से एक तरह से मानिए ना कि वही था अभिलेख, कह सकते हो कि वही था, ठीक है, वही है। पत्थर तथा धातु जैसे अपेक्षाकृत कठोर सतह पर उत्कीर्ण किए जाते थे। सेकेंड यानी कि ये सेकेंड वाला सही हो गया। पांडुलिपियाँ प्रायः तारपत्रों अथवा भुर्ज नामक वृक्ष की साल छाल से विशेष तरीके से तैयार भोजपत्र पर लिखी जाती थी, यह भी सही है। दोनों कथन सत्य है, एक को टिक करेंगे। लगभग 2000 वर्ष पहले वाराणसी एक प्रसिद्ध शिल्प केंद्र था जहाँ श्रेणी थे। श्रेणी क्या थे वहाँ पर? बौद्ध मठ होते थे, धातु के सिक्के जिन पर आकृतियाँ बनाई जाती थीं, या फिर शिल्पकारों और व्यापारियों का संघ था, या फिर कृषि उत्पादन के लिए प्रयुक्त लोहे के हलों के फाल होते थे। क्या होते थे? देखिए राइट आंसर यहाँ पर देख लीजिए, लगभग 2000 वर्ष पहले वाराणसी ना एक प्रसिद्ध शिल्प केंद्र हुआ करता था, जहाँ पर शिल्पकार और व्यापारी का एक संघ रहा करता था। तीसरा सही जवाब होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 55 क्या कह रहा है कि औपनिवेशिक काल के दौरान भारत में ब्रिटिश कला के आने के साथ निम्नलिखित में से किस एक का चलन प्रारंभ हुआ था? बताइए। भित्ति कला, लघु चित्र, तैल चित्र या परिप्रेक्ष्य विधि। सोचिए क्या होगा। देखिए औपनिवेशिक काल के दौरान भारत में ब्रिटिश कला के आने के साथ निम्नलिखित में से किस एक का प्रचलन चलन हुआ ना, तो तैल चित्र का हुआ था। किसका हुआ था? तैल चित्र। आपको नंबर थर्ड याद रखना होगा। तैल चित्र में समझिए ना कि तेल में ना बहुत समय तक रंग को मिलाकर रख दिया जाता था, उससे फिर जो बना बनता था चित्रकला उसे ही कहते थे तैल चित्रकला, तैल चित्र कहते थे। लगभग 2000 वर्ष पूर्व निम्नलिखित में से कौन से शासक रेशम मार्ग पर नियंत्रित नियंत्रण रखने के लिए सर्वाधिक प्रसिद्ध थे? कौन थे? कुषाण, चोल, पांड्य, चेर। कौन? कुषाण नंबर फर्स्ट सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। कुषाण यहाँ पर राइट आंसर है, ठीक है। 2000 वर्ष पहले की बात है, रेशम मार्ग पर नियंत्रण रखने के लिए कुषाण आपको बताना होता है। करेक्ट। दिल्ली के सुल्तानों के शासनकाल में निम्नलिखित में से कौन सी एक प्रशासनिक भाषा थी? पहले भी यह सवाल हम लोग देख चुके हैं, अगर आपको ध्यान हो। फारसी भाषा आपको बताना होता है, ठीक है, फारसी भाषा थी। करेक्ट। सहायक संधि के अंतर्गत ईस्ट इंडिया कंपनी के राज्यों के भारतीय शासकों को बाध्य किया था। सवाल है, सहायक संधि के अंतर्गत ईस्ट इंडिया कंपनी ने राज्यों के भारतीय शासकों को बाध्य किया किस चीज़ के लिए? तो वे अपनी स्वतंत्र सैनिक शक्ति रखेंगे, कंपनी द्वारा सुरक्षा प्रदान नहीं होगी, परंतु उस परंतु फिर भी इसके रखरखाव का खर्चा उन्हें वहन करना होगा। पहला हो कह रहा है सहायक संधि का शर्त है, या फिर उनकी अपनी कोई स्वतंत्र सेना नहीं होगी, मतलब राज्य की नहीं होगी, परंतु केवल कंपनी द्वारा सुरक्षा प्राप्त कर सकेंगे और इसके रखरखाव पर खर्चा उन्हें वहन करना होगा। तीसरा, वे अपनी स्वतंत्र सैनिक शक्ति नहीं रखेंगे, बिना किसी रखरखाव के खर्चे के वे कंपनी द्वारा सुरक्षा प्राप्त करेंगे, या फिर वे अपनी स्वतंत्र सैनिक शक्ति रखेंगे और साथ साथ उन्हें कंपनी द्वारा सुरक्षा दी जाएगी, इसके रखरखाव का खर्चा उन्हें वहन करना होगा।
तो देखिए सहायक संधि का जैसे ही बात आएगा ना तो आप ना इसे समझ लीजिए या फिर आप रट लीजिए, जो करना चाहें कर लीजिए। उन्हें उनकी कोई अपनी स्वतंत्र सैन्य शक्ति नहीं होगी, मतलब राज्य का अपना सैन्य शक्ति नहीं होगा, केवल कंपनी द्वारा सुरक्षा प्रदान, कंपनी जो है ना वहाँ पे अपना प्रशा कहिए कि पुलिस प्रशासन दे देगा और राज्य को कहेगा कि भाई तुम इसका देख रेख करो, तुम ही पैसा वगैरह दोगे, सुरक्षा हम दे रहे हैं, मेरा सैनिक तुम्हारा रक्षा करेगा, तुम सैनिक नहीं रखोगे। निम्नलिखित जनजातीय समूहों में से कौन सा मुख्यतः उत्तराखंड में संकेंद्रित है? उत्तराखंड में देखिए गोंड, भोटिया, माला इरुलर, इरुलर और भील, चार है ना, ध्यान रखिएगा। उत्तराखंड में पाई जाने वाली जनजाति में थारू, कोय, मारा, नीति, मोट, भोटिया, भोटिया को गढ़वाल और जो ये कुमाई कुमायूं एरिया में रहते हैं उन्हें कहा जाता है, ये सब थे। यहाँ पर फिलहाल हम लोग सेकेंड पर चलेंगे। भोटिया अपना सही जवाब है। निम्नलिखित जनजातीय समूह में से कौन सा मुख्यतः उत्तराखंड में? तो भोटिया। भारत का निम्नलिखित में से कौन सा राज्य कलमकारी छापे के लिए लोकप्रिय है? कलमकारी की बात करेंगे तमिलनाडु, पंजाब, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तो रटा होना चाहिए आपको, पता है क्या? आंध्र प्रदेश सही जवाब होगा। कलमकारी छापा रंगोली हस्तकला के जैसा ही कहिए कि होता है, इसमें हाथ से सूती कपड़े पर ना रंगीन कलर का ब्लॉक से छाप बनाया जाता है। ये ना कला भारत और ईरान में पहले चलता था, यह भी ध्यान रखोगे। कहाँ पर? भारत और ईरान में। भारत में कहाँ पर? तो आंध्र प्रदेश में, जो मसूलीपट्टनम है, मछलीपट्टनम भी कहा जाता था, वहीं पर। अच्छा, जैसे यहाँ पर नंबर फर्स्ट में आपको तमिलनाडु दिया गया है, ठीक है। तमिलनाडु में क्या होता था? तमिलनाडु में कोल्लम चलता था, ठीक है, याद रखिएगा, सवाल पूछा जाता है इसलिए बता रहे हैं। कर्नाटक में क्या था? रंगवल्ली, कर्नाटक में रंगवल्ली। अच्छा, पंजाब में क्या था? पंजाब में आपको मेहंदी रंगोली, ठीक है, इसे आप जरूर से जरूर याद कर लीजिएगा। तमिलनाडु में कोल्लम, कर्नाटक में रंगवल्ली और पंजाब में था आपका मेहंदी रंगोली। और कलमकारी कहाँ पर? आंध्र प्रदेश में चलता था। तो फ्रेंड्स, आज के इस क्लास में हम लोगों ने 30 सवाल देखा। इसके बाद का जो आपका 61 नंबर से 90 नंबर तक का सवाल है, जिसमें कि आपको पेडागॉजी भी देखना है, 61 टू 90, नेक्स्ट वाले क्लास में आप देखेंगे। जो भी लोग CTET की तैयारी कर रहे हैं, फिर से आपको कहना चाहेंगे कि यहाँ पे आपको थंबनेल शो करेगा, इसे आप टच करके इसका जो नेक्स्ट पार्ट 61 से 90 तक है, समझिएगा आपको यहाँ पर दिखेगा, उसे आप ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है। कुछ कहना होगा कमेंट करके बताइएगा, स्वागत है आपके कमेंट का।